किया मैं कर सकता हूँ और क्या मैं नहीं कर सकता ये ऐसा कॉष्चन है जो किसी भी काम को करने से पहले हमारे दिमाग में जदा तर टाइम उठता है और ये बहुत ही प्रॉब्लम्स को क्रिक करता है और जब हम इसके एंसवर को नहीं जान पाते हैं इसे find out करने के लिए, इसके answer को find out करने के लिए हम इसके बारे में अपने friend से, अपने family से discuss करते हैं और अगर आप कभी ध्यान दिये होगे, तो आपको पता चला होगा कि उस discussion में भी हमें इसका answer नहीं मिल पाता है और नहीं तो हम और ज़्यादा इसे लेके confused हो जाते हैं तो कि आप कभी ये सोचे हो कि ये question हमारे दिमाग में आता ही क्यों है अपलब क्यों उड़ता है ऐसा question तो चलो इसे जरा अप ध्यान से समझना, तभी आपको समझ में आएगा और आप चाहें मानो या ना मानो, ये question एक ऐसा question है जो हमारे life में उन चीजों को achieve करने से ही रोपता है जो हम actual में कर सकते हैं बट question तो ये उड़ता है, कि ये question उड़ता चीम है अब जरा इसे ध्यान से समझना अच्छा आप कभी notice कियो, कि जो छोटा सा baby होता है मतलब बच्चा होता है, उसे आप जो कुछ भी कहते हो वो उसे real मान लेता है उसे कभी question नहीं उठाता है और यही कारर होता है, जब हम छोटे बच्चों को कोई story सुनाते हैं तो वो उन चीजों को real मानते चलते हैं जैसे कि मान लो, अगर आप उसे कार का खिलावना दो दो और उसे बोलो कि यह एक airplane है तो वो उसे airplane ही मानेगा और तब तक airplane मानेगा जब तक उसे कोई यह ना बता दे कि car क्या होता है और airplane क्या होता है जब तक उसे अच्छी तरीके से कोई differentiate ना कर दे उन दोनों चीजों के बारे में सब तक वो airplane ही उस चीज को समझेगा और आप कभी ये सोचे हो कि वो question क्यों ने उठाता है देखो वो question उठा ही नहीं सकता है क्योंकि उसके अंदर अभी उसका conscious mind develop नहीं हुआ है कई studies में पाया गया कि एक baby मतलब कि एक जो बच्चा होता है ना उसके अंदर उसका conscious mind होता है वो 8 साल के बाद ही develop होता है मतलब कि 7 से 8 साल की उम्र तक उसके अंदर conscious mind होता ही नहीं और इसलिए वो किसी भी चीज़ पर question नहीं लगाता है वो just उन चीज़ों को मान लेता है उन बातों को real मान लेता है जो आप उसे कहते हो और ये एक ऐसा भी समय होता है जब हमारे उपर सबसे जादे positive और negative बातों की बरसात की जाती है हमें बताया जाता है कि हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं लेकिन problem यह है कि कभी भी हमें यह clarify नहीं किया जाता है कि वो कौन सी चीज़ है जो हम कर सकते हैं और कौन सी चीज़ हम जो नहीं कर सकते हैं और यह question आज भी हमें परसान करता है क्योंकि दुनिया में ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जो हम कर सकते हैं और ऐसी भी बहुत सी चीज़े हैं जो हम नहीं कर सकते हैं लेकिन हमें कभी ये बताया ही ने जाता है कि उस कर सकने वाले लिश्ट में क्या-क्या है और वो नहीं कर सकने वाले लिश्ट में क्या-क्या है और creator पर सक करते हो अपने सब conscious mind के power पर सक करते हो इस universe पर सक करते हो चलो एक example से समझाता हूँ अचा सोचो जब एक new company कोई भी new company market में आती है और वो अपने कोई new product को launch करती है तो वो हमेशा चाहेगी कि उसका जो product हो वो सबसे best हो और अपने आप में ही एकडम मस्त हो मतलब किसी चीज़ की कमी ना हो उस product में company को छोड़ो अगर आप ही कुछ बनाते हो तो आप हमेशा सोचते हो ना कि हम जो बना रहे हैं वो एकडम best हो तो सोचो अगर आप ऐसा सोचते हो जो हमें बनाया है वो क्या ये चीज करते हो ये बहुत बुरी बात है तो अब ये question उठता है किस से बचा कैसे जाए मतलब आप अपने दिमाग की पुरानी सोच को बदल कैसे सकते हो बचपन वाली सोच को बदल कैसे सकते हो जो बचपन से हमें सिखाया गया है उन चीजों को चेल्ज कैसे कर सकते हो और इसी चीज को कहते है रिप्रोग्राम योट सब कौन सी असमाएं तो टेंशन की बात नहीं है ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है A to Z fact is here bro मैं आपको इजली इन चीजों को समझाता हूं बस इसे आप थोड़ा समझने की कोसिस करना वैसे तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है लेकिन जितना मैंने सीखा है उसके हिसाब से मैं आपको इजली एक्स्प्लेन करता हूं देखो एक घर को टिके रहने के लिए जरूरी है कि उसका जो पिलर हो वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो ताकि वो किसी भी हथाओडे के मार से ना गिरे और अर्थ कोई के मार से भी ना गिरे उसके हमें पिलर को मजबूत करना होगा आटोमैटिक घर मजबूत हो जाएगा तो ऐसे ही सब कॉंसियस माइन को रिप्रोग्राम करने के लिए भी उसके चार फिलर होते हैं मतलब मैंने इसे एक तरीके से चार पार्ट में डिवाइड किया है और इसी तरीके साब इसे इसली समझ सकते हो पहला है जो आप देखते हो दूसरा है जो आप सुनते हो तीसरा है जो आप बोलते हो चौथा है जो आप सोचते हो इसे समझने से पहले आपको जरूरी है कि आप ये समझो कि सजेशन एक्चुल में काम कैसे करता है देखो एक सजेश्टेशन में एक सलाह में कभी उसकी खुद की सक्ती नहीं होती है लेकिन जब आप उसे सुनते हो उस पे बिचार करते हो और उस suggestion पे react करते हो तब आप उसे अपना power देते हो और उसे powerful बना देते हो चलो एक example से समझते हैं मान लो आप एक ship पर पहली पहली बार travel कर रहा है इससे पहले आप कभी भी ship पे travel नहीं करियो तभी आपका captain आपके पास आता है और आपसे कहता है कि आपको देख के लगता है आपकी तबीएत खराब हो रही है और सायज आपको vomiting भी हो सकती है कि आप पहली पहली बार ship पे travel कर रहे हैं चलिए मैं आपको आपके cabin तक पहुँचा देता हूँ ऐसे बोलता है और आप उसकी बात को जब सुनते हो तो उसके help से आप अपने cabin तक तो पहुँच जाते हो लेकिन क्योंकि वो captain है और वो ज़्यादा तर type ship पर आता जाता रहता है तो आप उसके बारे में सोचने लगते हो उसकी बात पर आपको बिस्वास हो जाता है और फिर वो जो बोलता है कुछ दिर बाद वो चीजें सही भी हो जाती है लेकिन अब इसे ज़रा दूसरे नजर ये से देखते हैं सोचो अगर आप रोज ship पे travel करते तब तब अगर यही बात कोई भी इंसान कहता या फिर वो captain नहीं कहता तो आपके उपर यह होता कि आप उसे मजाग समझते या फिर उसे वहाँ से दफा करते ते क्योंकि आप रोज रोज ship पे travel कर रहो तो आपको अपने अंदर confidence है आपको पता है कि मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है और इसलिए आप उसकी बात को नहीं सुनते इससे हम समझ सकते हैं कि suggestion को मलब ना सुनने के लिए जरूरी है कि हम अपने self confidence को enhance करें उसे बढ़ाएं तब ही हम किसी के suggestion को नहीं सुन पाएंगे उसे ignore कर पाएंगे साइस्टेशन से कहीं लोगों की मौत भी हो चुकी है चलो मैं आपको उनमें से एक real accident बताता हूँ एक बार एक इंसान एक भविस्य वक्ता से मिलता है मतलब वो लोग जो भविस्य वक्ता से मिलता है अब वो इन चीजों को सुन करके उसके बारे में सूचने लगता है और वो इसे अपने family से अपने friends से सब को बता देता है और वकिल को बोला करके अपने घर के कागज को भी सही करवा लेता है मतलब एक तरिके से वो अपने मरने की ही तयारी कर रहा होता है और जैसे जैसे अमास्या करीब आती है उसका तभियत दिन पर दिन खराब होने लगता है वो इंसान जो कुछ दिन पहले एकदम मस्ट था, एकदम मस्ट लाईब को जीर आता उस सजिस्टेशन के कारण, उसके उपर रियाक्ट करने के कारण धीरे धीरे उसका तवियत खराब होने लगता है और जैसा वो भविस वक्ता कहीं थी हमौस्या के देन उसे हट आटाइक आता है और उसकी मृत्य हो जाती है तो आपो क्या लगता है ये उस भविस वाली के कारड हुआ उसकी वज़े से हुआ बिल्कुल भी नहीं यार, ये उसकी सोच के कारड हुआ, वो सज़ेस्टेशन को समझा और उस पर बार बार सोचने लगा, उस पर रियक्ट किया, इसलिए उसकी जान चली गई, अगर वो सज़ेस्टेशन को अपने उपर हाबी नहीं होने दिया होता, उस पर रियक्ट नहीं क के पर देखता जाता है हमें डराया जाता है धर्म के नाम पर और भी चीजों को ले कर दो अब उस चार पार्ट को दुबारा समझने की कोशिश करो नमबर वन था जो आप देखते हो मान लोग आप मॉर्णिंग मॉर्णिंग में उठे और आप न्यूज पर देखे करोना वाइरस के बारे में और आपको ये बताया गया कि करोना वाइरस इतने लोगों की मौत हो गई यहाँ पे इससे यह हो गया, वहाँ पे उससे वो हो गया माना कि यह चीज़े नॉलिज भी देती हैं लेकिन इससे आप उसके बारे में दिन भर सोचने लगोगे और ये भी एक कारण है कि करोना वाइरस इतना तेजी से फैला है क्योंकि लोगों के अंदर उसका खौफ आ गया था अब लोग उसके बारे में सोचने लगे थे और कभी-कभी नियूज और नियूज पेपर में इतनी बकवास चीज़े बता दी जाती है जिसका हमारे लाइब से कोई लेना देना ही नहीं होता है इसका हत्या कर दिया गया उसकी साधी उससे हो गई ऐसी फालतू चीज़े आप समझ सकते हो ऐसे माइंडलिस बातों को बता जाता है जिससे हमारे लाइब में कोई लेना देना ही नहीं होता है अचा सोचो हमें अगर ना पता रहे कि उसकी गाड़ी चोरी हो गई तो इससे हमें क्या होगा मतलब हमारी लाइब पे कोई इप्रैक्ट पड़ेगा क्या नहीं ना और मैं आपको एक परसनल बात बता हूँ मैं कभी भी टीवी नहीं देखता हूँ लेकिन जो टीवी है ना इस पे सबसे जादे जो टेलिविजन पे निगेटिविटी फैलाने वाली चीज है ना वो होता है सीरियल अरे यार क्या बताओ ये सीरियल से लोगों में इतना निगेटिविटी फैलाते हैं जिससे आप समझ भी नहीं सकते हो emotional blackmail, रोना, पीटना तो इसी में सबसे जादे दिखाया जाता है तो आपको इन चीजों को बंद करना होगा निगेटिव चीजों से दूर रहो जहां से भी ये फैलती है उन चीजों से दूर रहो और इस तरीके से भी आप अपनी सोच को बदल सकते हो number 2, जो आप सुनते हो ये इन चारो parts में से सबसे जादे effective part है जो हमें दिन पर दिन जहिलना पड़ता है हम जब भी कहीं जाते हैं तो हमें negative बातों को जहिलना पड़ता है कैसे मान लो, अगर आपके दिमाग में कोई new idea आया तो आप अगर उसे लोगों को बताते हो अगर वो लोग आप जैसी सोच रखते हैं तब तो वो आपको ये बताएंगे कि आप उन्ची जोगों कैसे कर सकते हो लेकिन अगर वो लोग आप जैसी सोच नहीं रखते हैं तब वो आपको ये बताएंगे कि तुम ये नहीं कर सकते हो, कोई ऐसा नहीं किया है, तुम नहीं कर पाओगे, ऐसी ही फालतु बात है, और हमें अपने घर में ही सुनने को मिल जाता है, कि बगल वाले का लड़का नहीं किया, तो तुम कैसे कर पाओगे, सोसाइटी में कोई नहीं किया, तो तुम कैसे कर पा जो जरूरी चीज़ हैं उससे आप सीखो लेकिन जो जरूरी नहीं है जो निगेटिव है उसे जस्ट एक कान से सुनो और दूसरे से निकाल दो यही सबसे अच्छा तरीका होगा इन चीज़ों से बचने के लिए नमबर थ्री जो आप बोलते हो मैं आपको पहले ही कई वीडियो में बताया है कि हमारे सब कॉंसियेस माइंड को मजाख नहीं समझ में आता है जो आप उससे बोलते हो वो उससे रियल मान लेता है और आप जाने अंजाने में ही या फिर मजाख में ही उसे बहुत सी निगेटि में बोल रहा हो ना लेकिन सब कॉंसियस माइंड को तो ये रियल लग रहा है वो मान रहा है कि सच में इसकी लाइफ खराब हो रही है और फिर आप बोलते हो कि सब कॉंसियस माइंड काम नहीं करता है मेरी लाइफ में हमेसा निगेटिव चीज़े होती है जब निगेटिव ब पदल करके भी आप अपने सब कॉंसियस माइंड को रिप्रोग्राम कर सकते हो नमबर वन और सबसे जरूरी पार जो हम सोचते हैं हमारी लाइफ, हमारे बिलीग और हमारे थिंकिंग का रिफ्लेक्शन होती है हम जैसा सोचते हैं वैसा बन जाते हैं और हमारे सोच में जो सबसे बड़ा role play करता है वो होता है suggestion लोगों की suggestion को सुन करके जब हम उस पर react करते हैं उस पर thinking करते हैं तब वो हमारे लिए बहुत पूरा होता है बहुत ज़्यादा घातक साबित हो सकता है जैसा उस accident में देखे उस suggestion के कारड़ उसकी मौत हो गई अगर वो उसकी बात को just ignore कर देता तो सायद वो जिन्दा होता है सबसे पहले आपको अपने सोच पर control करना होगा और इसे control करने का जो सबसे best तरीका है न वो यह है कि जहां से भी आपको कुछ negative सुनने को मिलेना उन जगों से दूर रहो और हमेशा अपने आपको positive side में रखो अप अपने आपको positive affirmation से भरे रहो हमेशा कहो कि मैं कर सकता हूँ लेको मैंने अपने जब यह word बोला ना तो आप इस energy को feel कर पायोगे और जब तक मैं यह negative बाते बता रहा था ना मैं सच में बता हूँ अपने आप में ही मुझे बहुत अजीब सा feel होता है लेकिन जब मैं यह ब बोला कि मैं कर सकता हूँ ऐसे positive vibes को जो मैं बोलता हूँ ना तो मेरे अंदर energy भर जाती आप खुद भी करो आप के अंदर खुद भी ऐसा feel होगा इन चारों चीजों को आप सुधार करके अपने सब conscious mind को reprogram कर सकते हो पुरानी सोच को बदल सकते हो और उसे अपने हिसाब से बना सकते हो जैसा आप चाहते हो और मैं आपको एक personal advice दिना चाहूंगा आज के बाद कभी भी ये मत कहना कि क्या मैं ये कर सकता हूँ या मैं नहीं कर सकता और किसी से इसके बारे में पूछना ही मत उसकी जगर पे आप ये पूछ सकते हो कि उस काम को कैसे किया जा सकता है इ अच्छा सोचो जब Ride Brothers के दिमाग में airplane का idea आया होगा तो क्या वो ये सोचे होंगे कि क्या हम इसे कर पाएंगे या हम नहीं कर पाएंगे बलकि इस बात पर हजार बार discuss किये होंगे कि इस airplane को बनाया कैसे जा सकता है उसके बारे में कई बार सोचे होंगे लोगों से भी पू तो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो अपने दोस्तों के साथ share करो ताकि वो भी ऐसी बातों को जान सके हैं और अपनी लाइफ में जो चाहते हैं उन चीजों को पा सके हैं और अगर आप इस वीडियो पर पहली बार देख रहा हो ना तो मैं आपको बता दू यह एक सिरीज चल लए है आपको पीशे की तीन-चार वीडियो को भी जरूर देखना चाहिए और इन वीडियो में इतना पाउर्फुल है कि अगर आप इंचे जो को फॉलो करोगे ना तो वो आपकी लाइफ को चेंज कर सकती है तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो अगली वीडियो में और नीचे डिस्क्रिप्शन चेकरो और वी इंट्रेस्टिंग वीडियो का मजा लो